Hi friends, welcome to our channel A S studytime. आज इस वीडियो में मैं आपको bangabasi morning college के बारे में बताने वाली हूँ कि इसके इंपॉर्टेंट डेट्स क्या-क्या हैं, इसका कोर्स फ़ी कितना लगता है यहाँ पे, यहाँ के एडमिशन क्राइटेरिया क्या है, नंबर ऑफ़ सीट्स कितनी हैं, तो इन सारी चीज़ों को इस वीडियो में बताने वाली हूँ। वीडियो स्टार्ट करने से पहले आपसे रिक्वेस्ट है, अगर अभी तक चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो प्लीज़ चैनल को सब्सक्राइब कर दें और बेल आइकन के बटन को भी प्रेस कर लें ताकि आने वाले वीडियोस की नोटिफिकेशन और लेटेस्ट अपडेट सबसे पहले आपको मिले। bangabasi college 18 जुलाई से इसका फॉर्म स्टार्ट हो चुका है 12 ए एम से और इसका लास्ट डेट है फिफ्थ अगस्त 11:59 में पी एम में इसका डेट एंड हो जाएगा। तो ये इम्पॉर्टेंट डेट है। बात करती हूँ कि यहाँ के एडमिशन क्राइटेरिया की, bangabasi में आपका एडमिशन क्राइटेरिया क्या दिया गया। तो सबसे पहले जनरल स्टूडेंट्स के लिए बात करती हूँ, जो बीए जनरल में एडमिशन लेना चाहते हैं, अगर आपका रिज़ल्ट मिनिमम 30% है, एग्रीगेट मतलब टोटल मिला करके 30% होता है, तो आप यहाँ बीए जनरल में एडमिशन ले सकते हैं। इसके अलावा बात करूँ अगर बीए ऑनर्स के लिए, बीए ऑनर्स में आप यहाँ पे बंगाली ऑनर्स ले सकते हैं, इंग्लिश ऑनर्स ले सकते हैं, हिंदी ऑनर्स ले सकते हैं, हिस्ट्री ऑनर्स ले सकते हैं, पॉलिटिकल साइंस ऑनर्स ले सकते हैं। तो ये सारा सब्जेक्ट्स आप बीए ऑनर्स में यहाँ पे चुन सकते हैं। यहाँ में मैं सबके परसेंटेज बता देती हूँ। अगर आप बंगाली लेते हैं तो 45% आपका सब्जेक्ट मार्क्स होना चाहिए और आपका रिजल्ट 50% होना चाहिए। यानी आपका बंगाली में 45% मार्क्स होना चाहिए, बंगाली का मार्क्स, और आपका रिजल्ट जो है वो 50% होना चाहिए। उसी तरीके से अगर आप इंग्लिश में एडमिशन लेना चाहते हैं इंग्लिश ऑनर्स के लिए, तो 50% आपका होल रिजल्ट होना चाहिए और 45% इंग्लिश में है तो आपको यहाँ पे इंग्लिश में ईजिली एडमिशन मिल जाएगा। यहाँ पे एस सी एस टी के लिए 40% रिजल्ट मांगा गया है, एग्रीगेट में भी 40% और सब्जेक्ट में भी 40%। हिंदी वालों के लिए यहाँ पे वही 50% रिजल्ट है और 45% सब्जेक्ट में चाहिए मार्क्स। हिस्ट्री के लिए भी सेम है और पॉलिटिकल साइंस के लिए भी सेम है। अगर आपका 50% मार्क्स है तो आप यहाँ पे अप्लाई कर सकते हैं। बीकॉम जनरल के लिए मिनिमम 30% है और बीएससी जनरल बायो जनरल के लिए भी सेम मिनिमम 30% है। तो जनरल स्टूडेंट्स के लिए अगर आप 30% है और आप जनरल में एडमिशन लेना चाहते हैं, चाहे वो बीए, बीएससी या बीकॉम, तो आप आराम से यहाँ एडमिशन ले सकते हैं bangabasi morning college में। अब बात करती हूँ मैं बीकॉम ऑनर्स की। यहाँ अकाउंटेंसी पे ऑनर्स ले सकते हैं आप और आपका मिनिमम रिजल्ट 50% है अगर, तो आप यहाँ पे एडमिशन ले सकते हैं और सब्जेक्ट में आपका 45% होना चाहिए कम से कम, ठीक है।
अगर उसके बाद मैं बात करती हूँ बीएससी ऑनर्स के लिए तो यहाँ पे botany, chemistry, computer, mathematics, physics और जूलॉजी सारे ऑनर्स आपको यहाँ पे मिलेंगे। ये सारे ऑनर्स। आप अगर बोटानी ऑनर्स के लिए एडमिशन लेना चाहते हैं तो वही रिज़ल्ट आपका फिफ्टी परसेंट चाहिए। किसी में भी आप एडमिशन लेना चाहते हैं, आपका मिनिमम रिज़ल्ट फिफ्टी परसेंट होना चाहिए और सब्जेक्ट में फोर्टी फाइव परसेंट होना चाहिए। ये है पूरी जानकारी एडमिशन क्राइटेरिया की bangabasi morning college के। यहाँ पे बात कर लेती हूँ कि नंबर ऑफ़ सीट्स कितने हैं। बीए ऑनर्स के लिए, बंगाली के लिए यहाँ पे टोटल सीट्स 120 है। इंग्लिश वालों के लिए भी यहाँ पे टोटल सीट्स 120 है। बीए ऑनर्स अगर आप हिंदी ऑनर्स ले रहे हैं तो यहाँ पे 92 सीट्स है। हिस्ट्री वालों के लिए यहाँ पे 58 सीट्स हैं और पॉलिटिकल साइंस वालों के लिए यहाँ पे सिर्फ 60 सीट्स हैं। अकाउंटेंसी यानी बीकॉम ऑनर्स ले रहे हैं आप तो यहाँ पे उनके लिए बहुत ज़्यादा सीट्स हैं, 500 सीट्स हैं बीकॉम अकाउंटेंसी ऑनर्स के लिए। जूलॉजी के लिए यहाँ पे बीएससी की बात कर रही हूँ, जूलॉजी के लिए 65 सीट्स है, मैथमेटिक्स के लिए 120, फिजिक्स के लिए 60 सीट्स है, बोटानी के लिए भी 60 है, केमिस्ट्री के लिए भी यहाँ पे 60 सीट्स है और यहाँ पे कंप्यूटर साइंस के लिए सिर्फ 50 सीट्स है। बीए जनरल वालों के लिए यहाँ पे 460 सीट्स है, 460 सीट है बीए जनरल वालों के लिए। बीकॉम जनरल वालों के लिए भी सेम 460 सीट है। बीएससी बायो जनरल वालों के लिए यहाँ पे 150 सीट है और प्योर जनरल वालों के लिए भी यहाँ पे 150 सीट है। तो ये थी पूरी जानकारी यहाँ के सीट कैपेसिटी की कि यहाँ पे कितने नंबर ऑफ़ सीट्स हैं। अगर आप अप्लाई करना चाहते हैं तो जल्द अज जल्द यहाँ पे अप्लाई कर लें। अब बात करती हूँ यहाँ के कोर्स फ़ी की कि यहाँ पे कोर्स फ़ी कितना लग रहा है। यहाँ पे बीएससी ऑनर्स के लिए अगर आप कोर्स सब्जेक्ट बंगाली लेते हैं तो आपका five thousand two hundred eighty rupees लगेगा। यहाँ पे सारे कोर्सेज़ के लिए अलग अलग है। अगर आप बंगाली के साथ ज्योग्राफी और इंग्लिश लेते हैं तो आपका seven thousand one hundred forty rupees लगेगा। या ज्योग्राफी हिस्ट्री लेते हैं तो आपका फ़ीस थोड़ा सा बढ़ जाएगा। अगर आप बंगाली ऑनर्स ले रहे हैं उसके साथ दो सब्जेक्ट हिस्ट्री और इंग्लिश ले रहे हैं तो same five thousand two hundred eighty rupees लगेगा। तो लगभग यही फ़ीस है आपका बीए ऑनर्स वालों के लिए। और इसके बाद बात करती हूँ मैं, यहाँ पे काफ़ी सारे ऑप्शंस है, आपको 54 ऑप्शंस मिल जाता है बीए, बीएससी और बीकॉम ऑनर्स के लिए। बीए वालों के लिए ज़्यादा मिलता है, 43 ऑप्शंस है ऑनर्स का। ऑनर्स के साथ साथ आप अपना देख सकते हैं कि फ़र्स्ट ईयर में कौन सा, फर्स्ट सेमेस्टर में आप कौन सा सब्जेक्ट रखने वाले हैं, सेकेंड में कौन सा रखेंगे, ये भी आप चेक कर सकते हैं यहाँ पे। और अप्रॉक्स फ़ीस आपका five thousand two hundred eighty rupees है। बीकॉम ऑनर्स की बात करूँ अगर तो यहाँ पे five thousand three hundred forty rupees उनका फ़ीस है। इसके बाद बात करती हूँ बीएससी ऑनर्स के लिए, तो बीएससी ऑनर्स में बोटानी वालों के लिए बोटानी, जूलॉजी और केमिस्ट्री फिज़िक्स फिज़िक्स का थोड़ा सा ज़्यादा है। बोटानी जूलॉजी केमिस्ट्री इन लोगों का eight thousand four hundred ninety rupees है, यानी approx eight eight thousand five hundred यानी साढ़े आठ हज़ार रुपये आपका फ़ीस लगेगा। कंप्यूटर साइंस के लिए यहाँ पे eleven thousand four hundred ninety rupees fees लगता है। मैथमेटिक्स वालों के लिए eight thousand six hundred ninety rupees fees है और फिज़िक्स के लिए यहाँ पे seven seven thousand seven hundred ninety rupees है। फिज़िक्स के लिए अगर आप मैथ्स और कंप्यूटर साइंस रखते हैं तो फ़ीस आपका थोड़ा और बढ़ जाता है, ten thousand two hundred ninety rupees fees हो जाता है। जनरल वालों की बात करूँ अगर मैं यहाँ पे तो यहाँ पे बीए जनरल के लिए आप अगर अप्लाई कर रहे हैं तो आपका fees five thousand one hundred thirty rupees लगेगा। इसके अलावा आप बी कॉम जनरल के लिए अप्लाई कर रहे हैं तो five thousand one hundred ninety rupees fees है। और अगर आप बी एस सी जनरल के लिए अप्लाई कर रहे हैं तो यहाँ पे six thousand four hundred forty rupees है। और अगर आप प्योर जनरल के लिए अप्लाई करेंगे तो आपका seven thousand one hundred forty rupees fees लगेगा। बीएससी प्योर जनरल के लिए अगर आप उसमें कंप्यूटर साइंस भी लेते हैं तो seven thousand eight hundred forty rupees लगेगा। तो यहाँ पे थोड़ा सा सब्जेक्ट की वजह से फ़ीस में वेरिएशन देखने को मिलता है। तो गाइज़ ये थी पूरी जानकारी bangabasi morning college की। अगर आप चाहते हैं इस कॉलेज में एडमिशन लेना तो आप यहाँ पे अप्लाई कर सकते हैं और इसकी पूरी जानकारी इस वीडियो में है। आप वीडियो को एंड तक ज़रूर देखें, वीडियो को ज़रूर लाइक करें, अपने दोस्तों के साथ शेयर करें और चैनल को सब्सक्राइब करें। और अगर आप चाहते हैं कि इस तरीके की और भी इन्फॉर्मेटिव वीडियोस मिलें तो आप चैनल को सब्सक्राइब कर लें। यहाँ पे अभी आपको जब मेरिट लिस्ट आएगा तो उसका एकदम पूरा पूरा अपडेट मिलेगा चैनल पे, तो इसलिए आप प्लीज़ चैनल को सब्सक्राइब करें। Thanks for watching.